Good morning everybody. I am P.L.Nareda, Assistant Professor, Government College, Kanwas. And today we are going to discuss about an essay entitled What I Require from Life. मुझे ज़िंदगी से क्या चाहिए। ये एसे jbs haldane द्वारा लिखा गया है और ये बीए पार्ट फर्स्ट के सेकंड पेपर में kotauniversity के syllabus में सम्मिलित है। न केवल विद्यार्थियों के लिए बल्कि सामाजिक जीवन जीने वाले व्यक्तियों के लिए भी ये निबंध बहुत उपयोगी है। इसका अध्ययन कोई भी व्यक्ति कर सकता है। अधिकांशतः प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जाने वाला ये निबंध बहुत अच्छा है, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिए। What I Require from Life by jbs Haldane. What I require from life मतलब मुझे जीवन में क्या चाहिए। हम जीवन जीते हैं और उस जीवन को बेटर तरीके से जीने के लिए हमें क्या-क्या आवश्यकता होती है, इसी बात पे ये लेख आधारित है। तो चलते हैं, सबसे पहले हम jbs haldane के बारे में थोड़ा सा परिचय पढ़ते हैं। jbs haldane 1892 to 1964 was one of the scientific giant of the 20th century. बीसवीं शताब्दी के प्रसिद्ध लेखक और वैज्ञानिक jbs haldane, John Bird Burdon Sanderson Haldane, FRS, nicknamed as Jack और JBS, is a polymath who made important contributions to science. jbs haldane जो है उनका निकनेम जैक है या जेबीएस भी कहा जाता है और उनके नाम की फुल फॉर्म है John Bird Burdon Sanderson Haldane. यहाँ पर एक वर्ड जो है पॉलीमैथ, यानी बहुशास्त्र ज्ञान, जिसको बहुत तरह के शास्त्रों का ज्ञान हो वो पॉलीमैथ कहलाता है। jbs haldane बहुत से शास्त्रों के ज्ञाता थे। He was also a highly skilled writer and an extraordinary character, brilliant, witty, idealistic, funny and aggressive. देखो उनकी चारित्रिक विशेषताएं क्या-क्या है। वो बहुत ही कुशल लेखक है, हाईली स्किल्ड राइटर, बहुत ज़्यादा दक्ष लेखक हैं, एंड एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी करेक्टर, उनका जो करेक्टर है, उनका जो चरित्र चित्रण है वो बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, असाधारण प्रतिभा है उन्हें।
ब्रिलियंट, वे बुद्धिमान हैं, विट चतुर है, आइडियलिस्टिक आदर्शवादी है, फनी एंड अग्रेसिव, फनी भी है और अग्रेसिव भी है। अग्रेसिव का मतलब होता है आक्रामक, यानी जब वो लिखते हैं तो आक्रामक जोश के साथ लिखते हैं, और फनी भी है, कभी-कभी वो मजाकिया मूड में भी रहते हैं। He studied at prestigious college in England. England के जो प्रेस्टिजियस कॉलेजेस है, यानी जो गौरवान्वित सम्मानित सम्मानित कॉलेजेस हैं, उन्होंने उसमें अध्ययन किया है। He was awarded by the Darwin Medal of the Royal Society in 1952. 1952 में उनको रॉयल सोसाइटी का डार्विन मेडल पुरस्कार मिला और ये उनके गुणों के ऊपर ही उनको मिला, उनके गुणों के लिए मिला। He believed that science played a very important role in man's struggle for peace and prosperity. GBs Haldane का ऐसा मानना है कि साइंस जो है उसका एक बहुत ही महत्वपूर्ण रोल होता है, उसकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है कि इसमें मनुष्य की शांति और समृद्धि के लिए जो प्रयास करता है उसमें, यानी मनुष्य को अगर शांति और समृद्धि चाहिए तो उसमें साइंस का बहुत बड़ा रोल रहता है। क्योंकि हम जानते हैं कि वो एक साइंटिस्ट थे, इसलिए साइंस का उन्होंने रोल बताया है मनुष्य के लिए शांति और समृद्धि में। He wrote many essays, उन्होंने बहुत से एसेज लिखे हैं। One famous essay written by him is What I Require from Life, और इसी श्रृंखला में ये उनके द्वारा लिखा गया एक लेख है कि मुझे जिंदगी से क्या चाहिए। It is a compilation of his popular scientific essays written from the 1940s to the last year of his life. 1940 के दशक से लेकर के उनकी जिंदगी के अंत तक, यानी 1964 तक, उन्होंने ये जो लेख लिखे उनको एक कंपाइल किया है। कंपाइलेशन मतलब उनको संकलित किया है, और जो उनके लेख है वो साइंटिफिक एसेज है, और उन्हीं में से ये एक एसे है। It reflects not only his masterful ability to communicate scientific understanding, but also his deep commitment to socialism. ये जो लेख है इसमें न केवल उनकी दक्षता को बताया गया है कि किस तरह से उनकी साइंटिफिक अंडरस्टैंडिंग को उन्होंने कम्युनिकेट किया है, उनके अंदर जो साइंटिफिक अंडरस्टैंडिंग थी, जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण उनका था, उसको उन्होंने किस तरह से कम्युनिकेट किया है, समझाया है, न केवल इस बात को बताता है बल्कि ये हमें समाजवाद के बारे में भी उनकी जो डीप कमिटमेंट थी उसको बताता है। समाजवाद के प्रति उनका रवैया कैसा था इसके बारे में भी ये लेख हमें बताता है।
This essay mirrors Haldane's socialistic thought. इसमें हेल्डन का जो सामाजिक विचार है उसको बताया है, वो प्रतिबिंबित होता है। He believed that he was living in the age which was heroic. उनका ऐसा मानना था कि वो एक हीरोइक युग में रह रहे हैं, यानी वीरता से भरे हुए युग में वो रह रहे हैं। He wishes to improve quality of life in the world in which he lives. JBS Haldane की ये हार्दिक इच्छा थी कि वो उस संसार को बदल दें जिसमें वो रह रहे हैं, उसमें वो थोड़ा सा परिवर्तन लाना चाहते थे और उसमें जो समस्याएं थी उनके बारे में वो कहते हैं, the problem of food, water, clothes and shelter are taken care of, but there are other needs which Haldane classifies as general human needs. इस लेख में हम ये देखते हैं कि jbs haldane जो है, jbs haldane वो हमें सामान्य आवश्यकताओं के बारे में बातचीत करते हैं। वो कहते हैं कि रोटी, कपड़ा और मकान मनुष्य की आवश्यकताएं हैं, लेकिन इनके अलावा कुछ और भी आवश्यकताएं हैं। वो कौन-कौन सी आवश्यकताएं हैं ये देखिए। The first need that he talks about is work. सबसे पहली आवश्यकता जिसके बारे में jbs haldane हमें बताते हैं वो है कार्य। अगर मनुष्य कार्य नहीं करेगा तो निठल्ला बैठा रहेगा, सुस्ती से इधर उधर पड़ा रहेगा, वो किसी काम का नहीं रहेगा। He is fortunate in the fact that he can choose his own work. JBS Haldane हमें बताते हैं कि वो बड़े सौभाग्यशाली हैं कि उनको खुद का कार्य चुनने का मौका मिला है, वो खुद अपना कार्य चुन सकते हैं। Next, he requires freedom of speech and expression. दूसरी उनकी जो आवश्यकता है जीवन में वो है फ्रीडम, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। jbs haldane की दूसरी आवश्यकता है कि उन्हें बोलने की स्वतंत्रता होनी चाहिए, क्योंकि वो एक लेखक हैं और उन्हें लिखने की स्वतंत्रता होनी चाहिए। This freedom should not be restricted to particular things. ये जो स्वतंत्रता है ये कुछ चीज़ों से प्रतिबंधित नहीं होनी चाहिए, रेस्ट्रिक्टेड नहीं होनी चाहिए, यानी कि उस, उनकी स्वतंत्रता पे फालतू के दबाव नहीं होने चाहिए। It should be available on matter mundane as well as serious. Matter mundane मतलब सामान्य जो मैटर है उनके बारे में भी उनकी ये स्वतंत्रता होनी चाहिए। इसी तरह से जो सीरियस मैटर है उनके ऊपर भी ये स्वतंत्रता होनी चाहिए।
There is a serious obstacle in this freedom, the law of libel. लेकिन उन्होंने तुरंत ये भी बता दिया कि इस स्वतंत्रता के ऊपर एक अवरोध है। ऑब्स्टेकल का मतलब होता है अवरोध, यानी जो बोलने की जो स्वतंत्रता है उसके ऊपर एक अवरोध है, और वो अवरोध कौन सा है? लॉ ऑफ लाइबल, मानहानि का कानून। अर्थात आप किसी के बारे में फालतू नहीं बोल सकते, आपको मानहानि के कानून के तहत जेल हो सकती है, आप फालतू की बुराई किसी की नहीं कर सकते। थर्ड जो रिक्वायरमेंट है jbs haldane की वो है health. Health is the next requirement of jbs Haldane. jbs Haldane की ये रिक्वायरमेंट है, occasional ache and pains are not to be minded but they should not impair the enjoyment. Occasional ache, कभी-कभी मान लो कोई दर्द होने लग जाए, जैसे दांत दर्द करने लग जाए, पेट दर्द करने लग जाए, तो इस चीज़ को वो माइंड नहीं करेंगे, यानी ऐसी छोटी-मोटी बात पे वो ध्यान नहीं देंगे, लेकिन ऐसे जो दर्द है उससे इम्पीड नहीं होनी चाहिए एंजॉयमेंट, यानी आनंद नहीं बिगड़ना चाहिए, उनका जो आनंद है वो इंटरफियर नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं कि फिर जब अगर दांत दर्द करने लग रहा है तो इतना ज़्यादा दर्द कर रहा है कि वो फिर किसी पार्टी में नहीं जा सके, एंजॉय नहीं कर सके दर्द। इस तरह से उनकी जो स्वतंत्रता है वो बाधित नहीं होनी चाहिए, उनका एंजॉयमेंट जो है वो बाधित नहीं होना चाहिए।
तो इनको ऐसे ऐसे
Haldane then speaks of friendship as a major requirement. इसके बाद jbs haldane ने, jbs haldane ने हमें फ्रेंडशिप के बारे में बताया है। उनकी अगली आवश्यकता फ्रेंडशिप है। फ्रेंडशिप जरूरी है क्योंकि फ्रेंड्स से हम कम्युनिकेट करते हैं। His friends should be on equal footing with him, for it is difficult to be friend with someone who is higher up or lower down. jbs haldane के कितने अच्छे विचार हैं। वो कहते हैं कि मित्रता बराबर के लोगों में होनी चाहिए, क्योंकि अगर उनका जो मित्र है वह उनसे हायर अप होगा या लोअर डाउन होगा तो उनकी मित्रता जो है ज़्यादा आगे नहीं बढ़ पाएगी। मित्रता समान लोगों के बीच में होनी चाहिए, तभी जाके उसका आनंद उन्हें मिलेगा।
तीन का बाद में गया था पंद्रह
These are, these human needs include a sustained amount of excitement and adventure. jbs haldane लेखक ने हमें बताया कि ये जो सामान्य आवश्यकताएं हैं ये हमारे अंदर एक्साइटमेंट पैदा करती है और ये हमें एडवेंचर देती है, यानी हम साहसिक कार्यों की ओर आगे बढ़ते हैं, इनसे हमारे अंदर उत्साह भरा रहता है। सपोज करो आपको कोई कार्य करना है तो वह कार्य पर आप जाओगे, उसके लिए पहले तैयारियां करोगे तो आपके अंदर एक्साइटमेंट होगा, वहाँ कार्य करोगे तो एडवेंचर मिलेगा। इसी तरह से अगर आपका कोई फ्रेंड है और आप उससे मिलने जाओगे तो एक्साइटमेंट होगा, एडवेंचर होगा। तो ये जो चीज़ें बताई लेखक ने, ये हमें एक्साइटमेंट और एडवेंचर देती है।
तीन पंद्रह कहाँ है?
No doubt a certain degree of risk is involved in it, but as he consider himself to be a useful citizen, he naturally consider it wrong to be foolhardy.
मतलब इसको इसमें बाग लगाओ सोडियम की नौकरी समझ बताने के कैसे
No doubt a certain degree of risk is involved in it. इस बात में कोई
एग्ज़ाम
खतरा नहीं है, इस बात में कोई शंका नहीं है कि जो लेखक ने जो चीज़ें डिमांड की है, जिन चीज़ों की उसने मांग की है, उसमें कुछ तो रिस्क है। But as he consider himself to be useful citizen, लेकिन वो अपने आप को यूजफुल सिटीजन समझता है, उपयोगी नागरिक समझता है, इसीलिए he naturally considers it wrong to be foolhardy. इसीलिए वो अपने आप को मूर्ख समझता है, फूल हार्डी समझता है। लेखक यहाँ पे कहता है कि मुझे एडवेंचर भी चाहिए। एडवेंचर, अब लेखक ये कह रहा है कि जब आप एडवेंचर साहसिक कार्य कोई करोगे तो फिर आपको उसमें थोड़ी सी रिस्क उठानी पड़ेगी। यानी एडवेंचर मतलब साहसिक कार्य। लेखक की जो आवश्यकता है अगली वो ये भी ये है कि मुझे साहसिक कार्य भी चाहिए। साहसिक कार्य करने में रिस्क रहती है और जानबूझ के अपने आप को किसी कुएँ में धकेलना साहसिक कार्य नहीं कहलाएगा। या तीन चार मंजिल जो बिल्डिंग बनी हुई है उस पर बिना सीढ़ियों का प्रयोग करते हुए उस मंजिल पे चढ़ना साहसिक कार्य नहीं कहलाएगा और ये रोंग होगा, ये फुल हार्डी होगा। The writer is fortunate enough that besides the basic needs, certain essential needs of his also meet. लेखक हमें बताता है कि जो ऊपर चार चीज़ें बताई उनके अलावा the writer is fortunate enough, लेखक अपने आप को सौभाग्यशाली समझता है कि बेसिक नीड्स के अलावा कुछ एसेंशियल नीड्स भी उसकी है और जो उसको मिलनी चाहिए, आवश्यक ज़रूरतें भी है जो उसको मिलनी चाहिए, यानी जो आधारभूत ज़रूरतें हैं उनके अलावा और भी ज़रूरतें उसकी है।
देना
Being a staunch socialist, he naturally believes that he every man should work according to his capacity to receive the fruit of his work. देखो लेखक ने कितने शानदार शब्दों में समझाया है। Being a staunch socialist, staunch socialist मतलब सशक्त या कठोर समाजवादी।
होने के कारण उसका ऐसा मानना है कि प्रत्येक व्यक्ति को काम मिलना चाहिए अकॉर्डिंग टू हिज कैपेसिटी, उसकी क्षमता के अनुसार, और फिर उस कार्य के बदले में उसका फ्रूट्स भी मिलना चाहिए, उसका फल भी मिलना चाहिए। ऐसा ना हो कि कार्य कोई करे और उसका फल दूसरे को मिले या उसकी आने वाली पीढ़ियों को मिले, ऐसा वो नहीं मानता। He wishes to see the workers controlling their condition of work as himself control his own. लेखक कहता है कि उसके काम की जो कंडीशंस है उसका नियंत्रण उसके खुद के हाथ में होना चाहिए। जैसे लेखक खुद अपना कार्य करता है और उसका कंट्रोल उसके हाथ में होता है। In fact he wishes that industries should be controlled by workers. क्योंकि वो एक समाजवादी है इसलिए वो चाहता है कि जो इंडस्ट्रीज है, जो फैक्ट्रीज है, जो उद्योग है, उनका कंट्रोल भी मजदूरों के हाथ में होना चाहिए। It is not sufficient that man should have freedom. इतना ही पर्याप्त नहीं है कि मनुष्य को स्वतंत्रता दे दी जाए। उस स्वतंत्रता का प्रयोग जब तक नहीं होगा तब तक कि उसको कुछ और चीज़ें ना दे दी जाए। It is very necessary that class conflict and gender conflict differences should be wiped out completely. देखो लेखक क्या बता रहा है कि उसकी स्वतंत्रता उसको जब तक नहीं मिलेगी जब तक आप वर्ग संघर्ष, क्लास कॉन्फ्लिक्ट, क्लास कॉन्फ्लिक्ट यानी वर्ग संघर्ष को समाप्त नहीं कर दोगे, जब तक आप जेंडर डिफरेंस, लिंग भेद को समाप्त नहीं कर दोगे। वाइप आउट का मतलब होता है मिटा देना, पहुंच देना कंप्लीटली, पूरी तरह से। जब तक समाज से आप वर्ग भेद और लिंग भेद नहीं मिटा दोगे तब तक उसको स्वतंत्रता मिलना आसान नहीं है। Besides this, he desires the spread of education and application of scientific methods in all the branches of life. इन आवश्यकताओं के अलावा लेखक और भी मांग करता है, और वो क्या है? स्प्रेड ऑफ एजुकेशन, शिक्षा का विस्तार, application of scientific method, scientific method का लागू किया जाना in all branches of life, जीवन के और क्षेत्रों में भी, इन चीज़ों की भी लेखक मांग करता है।
ये कहाँ से
To conclude, we can say that Haldane requires work, liberty, health and friendship.
कुछ कटाने नहीं
यहाँ पर हम सार रूप में कह सकते हैं कि हेल्डन जो है उनकी जो मांग है वो है वर्क, लिबर्टी, हेल्थ और फ्रेंडशिप। ये चार चीज़ें उनकी मुख्य आवश्यकता है। He would like to die for his convictions and with his faculties alert. लेखक हमें बताता है कि वो खुशी-खुशी मर जाएगा उसकी कन्विक्शंस के लिए, उसकी धारणा के लिए, उसकी जो राय है, उन्होंने जो चीज़ें मांग की है, अगर ऐसा होगा तो उसे खुशी-खुशी मौत आ जाएगी।
चार बार करिए ना, चार चार तू बाहर देख ले गुणा करके।
And with his faculties alert, और उसकी जो इंद्रियां हैं, उसकी जो फैकल्टीज है, वो भले ही चलती रहे, लेकिन फिर भी उसको मरने में बड़ी खुशी होगी।
एक से बराबर एक आएगा।
तो साथियों, आपको वीडियो कैसा लगा लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.
हाँ सुबह में दांत का ना।